जय जय माता दी मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, मंत्र और यंत्र, यंत्रों में वह शक्ति होती है जो विशिष्ट अक्षरों से, शब्दों से और विशिष्ट प्रकार की आकृतियों से बनी होती है। यह आकृति, शब्द, बीज मंत्र जो होते हैं ब्रह्मांड की ऊर्जा को खींचते हैं अपनी तरफ। इसी कारण किसी भी परिस्थिति में यंत्र धारण करने के लिए कहा जाता है। दूसरी बात मित्रों, शाबर यंत्र अर्थात शाबर यंत्र वह यंत्र है जो शाबर मंत्रों की शब्दों के साथ बना हुआ एक विशेष आकृति है। मैं आपको शाबर यंत्र बताऊंगा। यह यंत्र जो है सिर्फ और सिर्फ स्त्री वशीकरण के लिए कर सकते हैं और स्त्री वशीकरण के लिए आप सिर्फ अपनी प्रेमिका, अपनी पत्नी या फिर जिससे आप शादी करना चाहते हैं उसके ऊपर कर सकते हैं। मित्रों, बहुत ही चमत्कारी प्रयोग है और इस प्रयोग से हर किसी को जिन्होंने अपने प्यार को पाने के लिए प्रयोग किया है हर बार सफलता मिली है। इसे सिर्फ एक बार करना होता है और इसे प्रयोग करने के लिए कुछ नियम हैं, उन नियमों का पालन करना है। सबसे पहले आपको जो यंत्र दिख रहा है उस यंत्र को भोजपत्र में किसी भी स्याही से बना लें, चाहे गोरोचन हो, चंदन हो, सिंदूर हो, इसमें से कोई सा भी स्याही लेकर बनाएं। इसे बनाने के लिए आपको कुछ विशिष्ट मुहूर्त या फिर विशिष्ट समय में ही बनाना है, जैसे कि पूर्णिमा हो गया, दीपावली हो गया, महाशिवरात्रि, नवरात्रि, गणेश पक्ष, कृष्ण पक्ष, कृष्ण जन्माष्टमी, इनमें से भी अगर कोई समय नहीं मिल पा रहा है तो शनिवार के दिन सुबह चार बजे उठकर इस यंत्र को बनाना है और उसके बाद इस यंत्र को किसी फलदार वृक्ष, जहां पे फल हो और फूल भी हो, ऐसे वृक्ष के नीचे गड्ढा खोदकर गाड़ देना है। बस आपको गाड़ देना है और कुछ नहीं करना है। उसके बाद यह यंत्र जो है अपना प्रभाव दिखाएगा। एक चीज, जहां पे खाली स्थान है वहां पास उस स्त्री का नाम लिखना है जिसको आप अपना बनाना चाहते हैं। और उसके बाद इक्कीस दिन हो जाने के बाद मित्रों इसे आप उस जगह से हटाकर जल में प्रवाह कर दीजिए। फिर देखिए इस शक्तिशाली प्रयोग और उपाय का चमत्कार। देखने के बाद आप खुद बताएंगे कमेंट कर कर। अगर समझ में नहीं आए तो नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। जय जय माता दी मित्रों।